बीते दिन निरंकारी सत्गुरू माता सुदिक्षाजी महराज के आशिरवाद से संत निरंकारी चेरिटेबल फाउंडेशन द्वारा रक्तदान शिविर कायोजन संत निरंकारी सत्संग भवन सेक्टर 15 डी में किया गया इस कैंप में सेक्टर 15 साथ संकत वय सेवादल के स्वहम सेविक के साथ सारे चन्डिगड की साथ संकत ने घरपूर योगदान दिया इस शिविर में 400 शरधालों ने रक्तदान किया जिसमें 81 महिलाओं ने बढ़ चपकर हिसा लिया इस रक्दान शिविर के साथ साथ जीते जी रक्दान जाते जाते यंगदान के तहट 102 शरधालों ने अंग वे एमम उत्तक दान देने के लिए फरंभरे इस रक्दान शिविर का उधगाटन शिरी प्रमिंदर राय रिटायर आईपीएस हरियाना और डॉक्टर आर आर शर्मा प्रोफेसर और प्रमुक ओश्दी विभाग पीजियाई चंडीगर ने संयक तूप से किया इस अबसर पर उन्होंने कहा कि खून दान एक महान करे है संद निरंकारी मिशन के रक्दान बहुत ही उत्साह से शिविर में बढ़ चड़ कर हिसा लेते हैं संद निरंकारी मिशन का वेश्विक समाज कारियों में महत्पुन स्थान रहा है संद निरंकारी मिशन जो है बिछले कई साल हों से भी थी थाई तीन दश्क से तीन से भी ज्यादा दश्क से एटी सिक्स तीन दश्क हो गए तीन दश्क को तीस साल से ज्यादा हो गए हैं जो प्लड टोनेशन की इन लोगोंने महीम चलाई है और इनके जो भी मिशन के गुरू साहिबान थे उन्होंने बोला कि उनका जो नारा था कि खोन नालियों में नहीं नसों में बहना चाहिए बहुत कुछ नारा जो इन्होंने अपनी संगत को दिया उससे संगत ने मोटिवेट होके अभी भी मतलब चंडीगट शहर में तो इतना है कि हमें जो 15-20 साल पहले जो शॉर्टेज हुआ करती थी ब्लड की वो अब देखने में नहीं आती है और ये मिशन की एक और बड़ी खासियत है कि ये कम से कम 15-20 कैंप जो है आप प्रेंदी आप देशियों सबसे पहले मैं डॉक्टर आरर शर्मा पीजेए ब्लड बैंक से निरंकारी मिशन का और इनकी सारी साथ संगत का बहुत बड़ा अभार विक्त करना चाहता हूं जो ये बहुत भारी संख्या में संगत आई है और खुन दान में बड़े उत्सवा के साथ और इक डिसिप्लेंड वे में जो ब्लड डॉनेशन हो रहा है उसको एक बड़ा दर्शनिये और सरानिये कारे कर रहे हैं और ये निरंकारी मिशन जो है ब्लड डॉनेशन में इसको तीन दर्शकों से भी ज़्यादा हो गया है और इनके जो गुरु साहिबान शिरी बाबा हरदेव सिंग्जी थे उनने इतनारा दिया था अपनी संगत के लिए कि रक्त जो है नालियों में नहीं नसों में बहना चाहिए उससे इनके जो साह संगत है वो इतनी प्रभावित हुई कि तब से लेके अब तक लगातार साल में अल ओवर इंडिया अलग लग महीनों में ब्लड डॉनेशन कैम्प और्कनाइज होते हैं और आज तर कम से कम दस लाग से भी ज्यादा ब्लड यूनिट्स दान किये जा चुके हैं मेशन की तरफ से और रफली अनुली अब इनकी डॉनेशन एक लाग से भी ज्यादा करें